ये सुनिश्चित कर लें कि सभी power sources disconnect हो गए हैं ये सुनिश्चित करें कि printer बंध है printer के पीछे का हिस्सा देखने के लिए printer को उल्टा घुमाए आपको printer body के नीचे चेचिस को पकड़ने वाले चार screw को खोलना होगा आपको screw तक पहुँचने के लिए एक लंबे पेचकस की जरुरत पड़ेगी जो की नीचे की पैनल में घुसे हुए है चारो screw को एक एक करके खोले फिर से printer को पल्टें प्रिंटर के टॉप को ध्यान से उपर उठाएं ओपरेशन में आसानी के लिए सबसे पहले प्रिंट हैट केबल को डिसकनेक्ट करें उसके बाद कीपैट केबल को डिसकनेक्ट करें दो LCD डिस्पले केबल को एक एक करके डिसकनेक्ट करें कस्टमर डिस्पले कनेक्टर केबल को डिसकनेक्ट करें अब प्रिंटर को पल्टें और अपने काम की सतह पर शीर्ष पैनल को रख दें पाँच स्क्रू की पैनल PCB और बॉडी को जोडते हैं सभी स्क्रू को एक एक करके निकालें पूरा होने पर की पैनल PCB को हटा दें और नए की पैनल PCB से बदल दें पैनल को होल्ड करने के लिए पाँच स्क्रू को एक एक करके कस दें प्रिंटर हैड केबल को फिर से कनेक्ट करें की पैड केबल को फिर से कनेक्ट करें दो LCD डिस्पले केबल को एक एक करके फिर से कनेक्ट करें Customer Display Connector केबल को फिर से Connect करें उपर वाले पैनल को बदलें और सुनिश्चित करें कि ये निचले पैनल पर मजबूती से फिट हो गया है Printer के पीछे का हिस्सा देखने के लिए Printer को उल्टा घुमाए नीचे के पैनल को जोड़ने के लिए चार स्कूरू को कसें Printer को फिर से सीधा कर दें पिर से सीधा थे तर चुमाए